इतिहास की दुनिया में आपका स्वागत। मित्रों, हम प्राचीन भारतीय इतिहास की चर्चा कर रहे हैं और मेरे हाथ में डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय की किताब बृहत्तर भारत है। इस किताब का पहला अध्याय है भौगोलिक स्थिति और सांस्कृतिक संक्रमण। इस सिलसिले में हम एक बार मिल चुके हैं और आज दूसरी बार मिल रहे हैं। पिछले खंड में हमने देखा कि डॉक्टर उपाध्याय ने कितनी सुंदरता से भारत के उत्तर का, भारत के दक्षिण का, भारत के पश्चिम का और भारत के पूर्व का वर्णन किया है। अब हम आगे चलते हैं। वे लिखते हैं, पश्चिम की ओर से न केवल बाहर की जातियाँ भारत आईं, बल्कि ऐसे भी प्रमाण हैं कि उस राह कभी-कभी भारतीय सेनाएँ भी पश्चिम की ओर अभियान के दौरान आ पहुँचती थी। यह बहुत बड़ी बात है मित्रों। यही कहा जाता है, यही पढ़ाया जाता है कि पश्चिम से भारत पर आक्रमण हुए, भारत पर हमले हुए, भारत में दूसरी जातियाँ घुसी। लेकिन डॉक्टर उपाध्याय लिखते हैं कि पश्चिम की ओर से न केवल बाहर की जातियाँ भारत आईं, बल्कि ऐसे भी प्रमाण हैं कि उस राह कभी-कभी भारतीय सेनाएँ भी पश्चिम की ओर अभियान के दौरान आ पहुँचती थी। कालिदास के रघुवंश का नायक रघु कोजक अरमान की पहाड़ियों की छाया से निकलकर फारस की द्राक्षा वलय भूमि की राह मजार शरीफ के पड़ोस में वंशु नद के अंचल में अपने रिसालों के घोड़े हिराता है, जिनके वक्षुवर्ती केसर की क्यारियों में लौटने से उनके अयाल केसरिया रंग हो जाते हैं, उनमें कुमकुम केसर भर जाते हैं। गुप्तकालीन मेहरौली के स्तंभ के चंद्र ने, जिसका साम्य चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य से होता है, तो गुप्तकालीन मेहरौली स्तंभ के चंद्र ने अभिलेख कहता है, बंगाल में शत्रुओं के संग को तोड़ सहसा उत्तर पश्चिम की ओर अभियान किया था और सिंधु की सातों सहायक नदियों को पार कर वक्षु तीर के वक्षु तीर के बलख यानी वहलीक के वहलीकों को जीता था। भारत की यह भूमि वीर प्रसवा होने से कहीं अधिक ज्ञान प्रसवा रही है।
शांति प्रसवा जिसने कालांतर में अपनी मुनि प्रज्ञा का प्रकाश पश्चिम और पूर्व, दक्षिण और उत्तर के देशों को दिया है। इसीलिए तो भारत विश्व गुरु कहलाता है। भारत की यह भूमि वीर प्रसवा होने से कहीं अधिक ज्ञान प्रसवा रही है। शांति प्रसवा जिसने कालांतर में अपनी मुनि प्रज्ञा का प्रकाश पश्चिम और पूर्व, दक्षिण और उत्तर के देशों को दिया है और चारों ओर से अनंत मात्रा में विविध जातियों की संस्कृति से चुनकर अपनी संस्कृति का हिरणमय पुट बना है, हिरणमय पट पट बुना है। इसी भूमि की शपथ ऋग्वेद के समय से भारतीय मानव लेता आया है। माता भूमि ही पुत्रोहम पृथिव्याः। माता भूमि ही पुत्रोहम पृथिव्याः। संस्कृति के संदर्भ में डॉक्टर उपाध्याय लिखते हैं, जाति और व्यक्ति के मनोभावों, विचारों, आदर्शों आदि का संस्कार संस्कृति कहलाता है। मित्रों, संस्कृति की अनेक परिभाषाएँ हैं। हमें संस्कृति और सभ्यता में अंतर समझना चाहिए। आप इस तरह समझ सकते हैं कि एक कंप्यूटर में जो सॉफ्टवेयर होता है उसे हम संस्कृति कह सकते हैं और जो हार्डवेयर होता है उसे हम सभ्यता कह सकते हैं। संस्कृति आत्मा है, सभ्यता शरीर है। एक और भी बात मैं यहाँ कह देना चाहता हूँ कि जब यूरोप और अमेरिका के देश संस्कृति को कल्चर कहते हैं या हम अपनी संस्कृति को कल्चर कहते हैं तो गलती करते हैं। कल्चर में वह आत्म तत्व नहीं है जो संस्कृति में है। इसलिए अंग्रेजी के शब्दों को काम लेते समय थोड़ी सावधानी बरता कीजिए। न तो कल्चर संस्कृति है, न सिविलाइजेशन सभ्यता है, न इतिहास हिस्ट्री है, न विज्ञान साइंस है। खैर, विषयांतर न हो इसलिए मैं आगे का पाठ करता हूँ। जाति और व्यक्ति के मनोभावों, विचारों, आदर्शों आदि का संस्कार संस्कृति कहलाता है। आर्यों ने जो जन और व्यक्तियों को द्विजन्मा कहा, उसके अंगांगों को द्विज की संज्ञा दी, वह इसी संस्कार के संदर्भ में सार्थक है। आर्यों ने जो जन और व्यक्तियों को द्विजन्मा कहा, उसके अंगांगों को द्विज की संज्ञा दी, वह इसी संसार के संदर्भ में सार्थक है। संस्कृतियों का संस्कृतियों का अंतरावलंबन होता है, उसका अंतरावलंबित विकास होता है। यानी संस्कृतियाँ एक दूसरे पर निर्भर करती हैं, वे एक दूसरे से पल्लवित पुष्पित होती हुई आगे बढ़ती है। वे एक दूसरे से पल्लवित पुष्पित होती हुई आगे बढ़ती है। संस्कृतियों का अंतरावलंबन होता है, उनका अंतरावलंबित विकास होता है। जाति विशेष की संस्कृति उसके इतिहास में मात्र काल विशेष की है। परिवर्तन उसका प्राण भी है, उसकी विकास की प्रक्रिया भी। परिवर्तन उसका प्राण भी है, उसके विकास की प्रक्रिया भी। उसका रूप उसमें सतत परिवर्तन के कारण ही बदलता रहा है। किसी भी जाति के इतिहास पर नजर डालते ही यह स्पष्ट हो जाएगा। यह सही है कि जाति विशेष की अपनी संस्कृति होती है, जो ऊपरी दृष्टि से देखने में अन्य जातियों की संस्कृतियों से भिन्न लगती है, पर वह निस्संदेह इतनी भिन्न नहीं है जितनी भिन्न वह लगती है। कारण कि बटी रस्सी की तरह उसके उपकरण मूलतः अनेक हैं, यद्यपि बटकर वह एक हो जाती है। संस्कृति सबकी सबको देन है। सभी जातियों ने संयुक्त रूप से सभी जातियों की संस्कृतियों का निर्माण किया है। संस्कृति की अपनी समता है, जिसमें एक एक संस्कृतियाँ अनुस्यूत हो गई हैं। एक जाति बाहर से आती है, बसी जाति के निवास प्रांत की सीमा पर मंडराती है। दोनों में संघर्ष होता है, एक विजित हो जाती है, दूसरी विजयिनी, और या तो एक की संस्कृति दूसरी को हटाकर उसकी स्थानापन्न हो जाती है, या दोनों संस्कृतियाँ घुल मिलकर एक हो जाती है। कहने का मतलब यही है मित्रों कि भले ही संस्कृतियों में संघर्ष हो, लेकिन संघर्ष के बाद जो नया स्वरूप सामने आता है संस्कृति का समाज के माध्यम से, वह कभी भी व्यक्ति को विपथगामी नहीं बनाता, क्योंकि संस्कृति का अर्थ ही यह है कि हम स्वयं में निरंतर परिष्कार करते हुए आगे बढ़ते रहें। और ऐसा भी नहीं है कि विजितों की संस्कृति पर विजयिनों की संस्कृति सदा काबू ही पा लेती हो। अनेक बार ऐसा भी हुआ है कि विजितों की संस्कृति विजयी जातियों की संस्कृतियों पर हावी हो गई है और विजयी जातियों ने उसे अपना लिया है। यानी जो जीतने वाला है, वह हारने वाले की संस्कृति अपना लेता है। भारतीय इतिहास में आपको ऐसा अनेक स्थानों पर देखने को मिलेगा। ग्रीकों को परास्त कर रोमनों ने, ग्रीकों को परास्त कर रोमनों ने ग्रीक पर अपनी सत्ता स्थापित की, पर संस्कृति के क्षेत्र में वे स्वयं ग्रीकों के विजित हो गए और उन्होंने ग्रीकों की प्रायः समूची संस्कृति आत्मसात कर ली। सुमेरियों को अनार्य बाबुलियों ने जीत लिया, पर उन्हें सुमेरियों की लिपि, उनका साहित्य, उनके जन विश्वास, पूजन विधि और देवी देवता अपनाने पड़े। और उन्हीं बाबुलियों को जब असुरों ने जीता तो उनकी संस्कृति उन्होंने अधिक मात्रा में लिपि के साथ स्वीकार की। खत्ती यानी हिट्टाइट आर्य थे और बाबुलियों तथा असुरों दोनों पर उन्होंने भयंकर आक्रमण किए, पर उनकी लिपि और अधिकतर मूर्ति विधान उन्होंने अपना लिए। शास्त्र की गोठ रोकी जा सकती है, पर संस्कृति की धारा का कोई रोक नहीं है। वह अजस्र बहती है और अपने प्रवाह में, राह में मिलने वाले जीवन के अवयवों को आत्मसात करती जाती है। अपने से भिन्न स्थितियों को आत्मसात करने के कारण ही उसमें वैविध्य होता है। यद्यपि उस विविधता की एक निजी एकता भी होती है, यद्यपि उस विविधता की एक निजी एकता भी होती है, स्वीकृत समग्रता भी। कहने का मतलब यह है कि एकता में अनेकता होती है और अनेकता में एकता होती है। दोनों ही बातें संस्कृति के विकास की बातें हैं। जल के कण की तरह संस्कृतियों के अंगांग परस्पर मिल जाते हैं। जल के कण की ही भांति, जल के कण की ही भांति उनका परस्पर संयोग भी होता है।
जैसे पुत्र पिता से भिन्न होकर भी उसी का प्रसार होता है। एक संस्कृति के संयोग से बनी अगली मंजिल की संस्कृति भी पहली का प्रसार होती है। कहने का भाव यह है कि संस्कृति अटूट होती है। जैसे पुत्र पिता से भिन्न होकर भी उसी प्रसार, उसी का प्रसार होता है, एक संस्कृति के संयोग से बनी अगली मंजिल की संस्कृति भी पहली संस्कृति का प्रसार होती है। वैसे श्रृंखला की कड़ियाँ परस्पर भिन्न होकर भी समान श्रृंखला का निर्माण करती हैं, वैसे ही संस्कृति के भिन्नांग भी समान संस्कृति का विकास करते हैं। संस्कृति का यह विकास इस अर्थ में उसका द्वंद्वात्मक रूप प्रस्तुत करता है, जैसे परस्पर विरोधी तत्वों के समाहार से संस्कृति का कलेवर बनता है। काल की दूरी अथवा देश की दूरी संस्कृति के निर्माण में, संस्कृतियों के समाहार में व्यवधान नहीं डालती। संस्कृति इतिहास की ही भांति अविच्छिन्न, आनुक्रमिक और सर्वदेशीय है। अविच्छिन्न का मतलब अटूट, अनुक्रमिक का मतलब एक क्रम में लगातार, और सर्वदेशीय का मतलब होता है सभी स्थानों पर। फिर भी जाति विशेष की एक कालावधि में विशिष्ट संस्कृति होती है। एक कालावधि में, ध्यान रखिए। फिर भी जाति विशेष की एक कालावधि में विशिष्ट संस्कृति होती है, जो जैसा ऊपर कहा जा चुका है उसकी निजी है, जिस पर उसकी अपनी छाप होती है। जब एक संस्कृति दूसरी संस्कृति के तत्वों को पचा लेती है, तब इस सम्मिश्रित संस्कृति की कुछ काल तक अपनी इयत्ता बनी रहती है, जब तक नई जाति की नई संस्कृति का प्रभाव उसमें नए विकार नहीं पैदा कर देता। जब कोई नई संस्कृति आती है तो वह पहली संस्कृति का स्वरूप बदल देती है, ऐसा होता है। संस्कृतियों का अंतरावलंबन लक्ष्य और अलक्ष्य दोनों रूपों में सार्थक है। तो मित्रों, यह था इतिहास पाठ के अंतर्गत डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय की पुस्तक बृहत्तर भारत के पहले अध्याय का, जिसका शीर्षक है भौगोलिक स्थिति और सांस्कृतिक संक्रमण का दूसरा खंड।
इसके तीसरे खंड को लेकर मैं फिर आपके सामने उपस्थित होऊँगा। तब तक के लिए अपने इस मित्र को आप अनुमति दीजिए। फिर मिलेंगे और हम फिर पाठ करेंगे डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय की किताब के अध्याय भौगोलिक स्थिति और सांस्कृतिक संक्रमण का। और यह अध्याय उन्होंने बड़े सुंदर भाषा में, मन को हरने वाली भाषा में लिखा है। अगली बार मिलें, तब तक के लिए नमस्कार।